गोडिविंग गोडिविंग एविवान यह सो तोड़ी विल बिस्कॉसिंग नीट वेपर और हम आज डिसकस करने वाले हैं बॉटनी का सेग्मेंट जौलजी का सेग्मेंट और डिसकस हो चुका है और आंसर की इस अवेलिबल ऑन आप आप अस वेबसाइट करेक्ट चली तो लेट्स स्टार्ट विट बॉटनी सेग्मेंट टोड़े और हम सारी के सारे जो क्वेश्टन से उनको डिसकस करेंगे सबसे पहले तो कॉंग्राचुलेशन कि सबका पेपर अब फिनिश हो गया है बहुत रिलीफ फील ओड़ा हुआ कि हां फाइनली इतने दिनों से हम लोग में 2021 की प्रिपरेशन कर रहे थे और फाइनली अब वो खतम हो गया राइट बट फ्रॉम नाव अब थोड़ा सा एक् ले पाएं और अगर मैं ओवराल पेपर की बात करूं तो बाइलोजी का पेपर काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड आया था काफी स्टांडर्ड पेपर आया था आज वले स्केमिस्ट्री और फिजिक्स बस एक चो छोटी सी प्रॉब्लम स्टूडेंट्स ने फेस की इस पूरे इस पूरी प्रॉसस में जिनको स्पीड की प्रॉब्लम थी उनका कुछ पेपर जो है या कह सकते हो फिजिक्स का सेग्मेंट हो काफी ज्यादा छूट गया बहुत सारे बच्चे यह भी भूल गए कि कुछ हमें ऑप्शन दिये होए थे हमें सारे क्वेशन से नहीं करने थे इसके बीच में इस बार पहली बार बहुत सालों में ऐसा हुआ कि इस वेरी डिफिकल्ट टू गेस्ट कट आउफ दिस यर क्यूंकि काफी वेरियेबल इंपॉट्स आए है फ्रॉम डिफरेंट इफरेंट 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 स्टुद्स राइट बट्ट गुड़ स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब दे चानल एंड हिट दे बैल आइकन जिस नेक्स्ट विट तो आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे यू किन आल्स जॉइन टेलीग्राम इंस्ट्र के बारे में पूछा है एंडव वराइटी ऑफ ग्यामेट्स अप्शन साथ नेट स्कॉर बुलेट स्कॉर पंच स्कॉर एंड पुलेट स्कॉर अच्छा एक चीज़ और आपने इस बार नोटिस की होगी कि क्वेश्ट जो ऑप्शन से वह काफी स्ट्रेट फोवर ऑप्शन जो ऑप्शन से उसमें कुछ बहुत ज्यादा इन्होंने आप कह सकते हों कंफ्यूजिंग या बहुत ज्यादा क्लोज इनफ आप्शन नहीं ते काफी स्ट्रेट फॉवर अगर आप पेसिक एलिमिनेशन टेखनीक जानते हैं तो आप आराम से इन सब को सॉल्व कर पाएंग चली नेक्स क्वेशन आप आ जाते हैं वताफट से जानते हो ब्राइभ और आप मिलते हैं तो यह दोनों तो अलिमिनेट हो गए नाओ इवन इन दीज रिमेंबर लिवरवाट मार्शैंटिया का एक पूरा-का पूरा डाइग्राम दिया हुआ है आपके एंसे आपके यह च चोटे-चोटे ऐसे गेमाई कप्स बने हुए फिरिमेंबर राइट चली नेक्स वेशन देखते हैं कि यह जो हो रहा है कि मेंटेन हो रहा है हमने इस बारे में भी बात की थी राइट चली इस कांसर क्या होगा फाउंडर एफेक्ट जेरेटिक ड्रिफ्ट नाच्र सेलेक्शन जेनेटिक रीकॉमिनेशन मुटेशन ना ओल इस क्राइटेरियास आडियों से अंटगॉन इस तुवर्ट हार वीनबग प्रिंसिपल ना नेक्स्ट क्वेशन प्लांट्स फॉलो डिफरेंट पाथवे इन रिस्पॉंस तो एन्वायरमेंट और फेज़स ऑफ लाइफ तो फॉर्म दिफरेंट कांड्स फ्रॉक्ट इस अबिलिटी स्कॉल्ट ऑप्चिन इलास्टिसिटी फ्लेक्सिबिल पर रिस्पॉंस दे रहा है कि और सो थोड़ा साथ देखोगे कि क्वेश्टिस का जो औरियंटेशन था वो काफी जेनरल था तो अगर आपने ध्यान से क्वेशन भी पड़ा है तो आप बहुत आसानी से आंसर दे पाओगे तो एक एलास्टिसिटी है एक फ्लेक्जिबिट है तो मूव कर पा रहे हैं यहाँ पर उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट फेजस ऑफ एन्वायमेंट के बारे में बात की है और रिस्पॉंस टू एन्वायमेंटल कंडिशन नाव मैच दे फॉलविंग आपने एक और चीज नोटिस क्योंगी बहुत सारे मैच दॉलम थे त तो बहुत सिंपल सी बात है उन्होंने सेलेनर डिविजन के बारे में बात कर दी तो अफकॉस ए और टू का कॉंबिनेशन है अब आप इसमें देख लो का कॉंबिनेशन सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है ऑप्शन नमबर बी में तो दिस इस डाट इजी तू आट आते हैं विकास क्लिस्टोगामी किस में होता है इसका मीनिंग वर्ड मीनिंग है लोग बीज़ प्रेजिट चैस्मोगामी में इस ओपन ऑपन स्ट्रक्टर जहां पर किसी भी टाइप का पोलन ग्रेंटर कर सेकता है बट फू फ्यूज नहीं करेगा तो यहां लेफ्ट डिफरेंट फ्लावर इसलिए यह जेनेटिक मोडिफिकेशन नहीं दिखाएगा जेनेटिक री कॉम्बिनेशन नहीं दिखाएगा इसके बारे में भी हमने क्लास में डिसकॉशन किया था बहुत ही ज्यादा इजी क्वेशन पूछा था राइट एक कह सकते हो ट्रिक कह लो यह शॉर्ट कट है डी एई सिंपल सी बात है तो देख लो डे डी नेजरेशन एनलिंग एक्स्टेंशन राइट सबसे पहले इसको डी नेचर करेंगे नेक्स्ट इसमें टेंपरेचर ऑल्स प्लीज वेरी इंपॉर्टेंट रोल जो लोग नेक्स्ट देख लो यहां पर ए और त्री एक यौप्शन में दिया हुआ है दिस इस वह व्यूप्शन बिद्धि वह वरी क्विक्ली बाकी ओप्शन देखने के रिक्वार्मेंट भी नहीं यह बट जस्ट इनकेस जस्ट इनकेस इस ओल्वेस सेफर या बाकी क्योंप्शन को भी एक रिव्यू कर लो क्विकली ताकि कोई भी गलती का स्कोप ही ना हो नेक्स्ट वेशन इंस्पाइट ऑफ इंटर स्पेसिफिक कॉंपेटिशन नेचर विच मेकानिजम दे कंपेटिंग स्पेशीज माइट हाव इवाल्ड फॉर्ड देर सर्वाइवल प्रेडेशन रिसोर्स अगर आपको याद हो हमने चार्ट के बारे में डिसक्शन किया था जहां पर हमने साधी चीजें सारे केसे को डिसकस किया था कि मूच्वलिजम कहां होगा कॉंपेटिशन कहां होगा तो यहां पर वो बोल रहे हैं कि विच मेकानिजम फॉर्ड फॉर्ड देर सर्वाइवल है ना तो यहां पर क्या होगा अंसर आप खुछ सोचिए सिंपल सी बात है अगर रिसोर्स की पार्टिशनिंग हो जाएगी तो कॉंपेटिशन सर्वाइवल के लिए इवॉल बढ़ जाएगा ना डीने स्ट्स ऑन जेल स्टेंड विध एथिडियम ब्रोमाइड सबसे बात है ब्राइट औरांच हमने सारे ही सब कुछ न्च इस बारे में ब्राइट औरेंगे बंस में बनते हैं में अगर आपको वह यह चार्ट याद है यह दिए हुए हैं उसमें यह सारी चीज़ें मैंशन है बहुत अपकॉस इस बिस गों टो भी रेड आलगी रहिट एव् और आंसर इस तूफोर डी रिमेंबर इसमें हमने दो तीन चीज़ें और की थी ऑगजिन से असोसियेटर है यह विचल फॉलिंग प्लांट इस कि अगर आपको लाइन अगर आज इस मालों की आपको दूसरी पढ़ने की भी जरूरत नहीं पढ़ेगी आप डिरेक्ली आंसर दे पाओगे राइट कितने स्टेट फॉर्वड कोशन पूछें घुमा फिर आके कुछ भी ज्यादा पूछा नहीं है तो यहां पर क्या होते हैं अमीनो आसे जो ग्लूकोस जो है वो सेकेंड्री मेटा नहीं है बाकी सारे के सारे सेकेंड्री मेटाबॉलाइट से नेक्स्ट क्वेशन यहां पर पूछा गया था यह ए बी सी चीज़ तो अफकॉर्स इस सेंटल डोगमा यह कहता है कि रैप्लिकेशन हो रहा है तो दोनों बाकी की दोनों options cut next B मैंने बताया था DNA से जब प्रोटीन बनेगा अगर आपको यह याद है तो यहां पर हम इसको बोलते हैं ट्रांसलेशन टाइट सॉप्शन फोर इस दर करेक्ट आंसर राइट एवरिवन चले नेक्स क्वेशन दसाइट ऑफ पर्सेप्शन ऑफ लाइट इंप्लांट्स दूरिंग फोटो पीरियोडिसम इस कहां पर होगा अफकोर्स लाइट ट्रापिंग मेकानिसम हमारे पास कहा कहता है लीफ के अंदर बाकि सारे जो हैं यह सेटिंडरी स्ट्रक्चर से राइट एवरिवन प्राइमरली लीफ जो है वो एंट्राप्मेंट का ही काम करेगा और परसेप्शन का भी काम करेगा नेक्स वैक्वेशन ग्रॉस प्राइमरी प्रॉड़क्टिविटी बहुत बा प्रदास में बताए थी कि क्रिस्टाइब एक की साथ पूछेंगे और यहां नहीं पूछा है क्योंकि कई बाद यहां पर हमारा कंफूजन हो जाता है यहां पर आप देखोगे कि थाल लकॉइट चलो यहां पर सिंपल से बात है क्रिस्टाइब को छोड़ देते हैं यहां साइक इन तो स्टोर्म ऑफ दा प्लास्ट है ना ऐसे डिस्क यह गोल गोल शेप के हैं इन सब को मिला कि हम क्या बोलते हैं स्ट्रोमा बोलते हैं इसंट तो देखो यहाँ पर बी और फॉर का कहा पर कॉंबिनेशन दिख रहा है मुझे दिख रहा है ऑप्शन नमबर फॉर में नमंगो केया नटार कोल एक सेकीं झीज़ा टर आकोयद में घ्र करोब मेंव्रेन में ये भी आयप्षन आप देख सकते हूं एक मिनेट क्रस्टाइnten और शिस्टर नारईस साइड स्थालोकॉ מलेट कोई पहले देख लेते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे कि थालोकॉंट यहां पर देखो फोर और थी का कॉंबिनेशन यह रहा ए और थी का कॉंबिनेशन बाकी कहीं पर भी अविलिबिलिटी है नहीं बी को देखोगे तो 4 है बी का 4 अच्छा एक मिनिट मैंने यहां पर छोट छोटी सी गलती कर दी बी का 4 है ना बी का 4 मैंने option 4 लिदिया तो बी और 4 बी और 4 कहां का पर है यह और यह थी तू आप्शन सागिविंग बी और 4 टुगेदर ठीके बाकी दोना अपने आप स्टेंट रोमीर कि बोलता है तो सेंटरह मिध क्या है रिमरी iq shaped sack in the gold guy apparatus next question which of the following algae contains mannitol as a reserve food material mannitol or kya hota hai laminaria laminarian right so ye stored food form kiske present ho ta hai ecto-carpus ke an dar next question which of the following is incorrect statement nuclear pore acting as passage for protein and RNA molecule in both directions between nucleus and cytoplasm option b mature sieve tube elements possess conspicuous nucleus and usual cytoplasmic organo अगर आपको यादो सीव ट्यूप के पास खुद का जो nucleus है वो present नहीं होता है companion cell उसको अपना nucleus दे देते है राइट तो यह incorrect statement हो गया already आगे बढ़ने की requirement ही नहीं है next question mutations in plant cells can be induced by mutation करवानी है zeatyn kinetyn infrared and gamma rays बताइए बहुत simple question straightforward बहुत ज्यादा सोचने के requirement ही नहीं है gamma rays जो है वो क्या करेंगी plant को induced mutation उसके अंदर induce कर देंगी अब एक छोटा सा question आप लोगों के लिए कि अगर already dormancy में चल रहा है काम already plants जो है वो dormant state में है तो कौन से hormone से उसको revive किया जा सकता है मुझे आपके answers का वेट रहेगा आप comment box में अपना answer post कर सकते हैं हाई मुईज welcome to the class 123 next question the first stable product of CO2 fixation in solum पहले तो यह देख लो यह कौन सा plant is this is a c4 plant right this is a c4 plant c4 plant के इंदे co2 fixation कहां होगी और कब होगी है ना बहुत simple question यहां पर first stable product कब बनेगा oxaloacetic acid के बात co2 fixation होगी और आगे जाके हमारे next products हमको मिल जाएंगे next question quickly 124 again match the column everyone cohesion addition surface tension and gutation अगर आपको बागी के तीन टर्म याद नहीं भी आ रहे है तो gutation के definition तो हमने class में ही solve की थी है ना है ना तो सोचो gutation के अंदर क्या होगा more attraction in the liquid phase mutual attraction अमंग water molecules water loss in liquid attraction towards polar surface तो gutation के टाइम पे क्या होता है बाहर की तरफ निकल जाता है पानी isn't it बाहर की तरफ पानी निकल जाता है तो gutation में देख लो कि क्या क्या possible options हमको दिख रहे हैं हम loss of water की बात कर रहे हैं यहाँ पर yes very good moise oxalic acid is the correct answer right just a minute तो हम gutation की बात कर रहे थे gutation is water loss है ना तो यहाँ पर देख लो कि option डी को 3 के साथ कहां कहां पर मैच किया है तो यह दो options दिख रहे हैं बाकी दोनों को delete कर दो बाकी आगे देखते नेक्स चीज़ क्या है नेक्स जी जालते surface tension पर तो यहाँ पर surface tension liquid more attraction in the liquid phase राइट हाँ जी बताएं क्या बोर्डर मुई is option number two yes option number two is the correct answer surface tension more attraction in the liquid phase है ना चलो नेक्स पर जाते हैं कि द्यूरिंग प्यूरिफिकेशन प्रॉसेस ऑफ रिकॉंबिन डिन टेक्नालोजी एडिशन ओफ चिल्ड एथेनौल प्रेसिपिटेट्स आउट यह इथेनौल एड क्यों करते हैं बताओ एथेनौल एड करने के पीछे क्या परपस है और यहीं पर कहानी लिख दी कि मुझे रीकॉंबिन डिने बनाना है तो प्रेसिपिटेशन किसका करवाना पड़ेगा अगर आप लोग आराम से पढ़ होगे प्रॉपर्ली उसको पढ़ होगे तो आपका पूरा काम बन जाएगा इवन इन दे नेक्स्ट एक्जाम राइट तो बहुत जादा चीजों के पीछे भागने कभी सेंस नहीं है एंसी आर्टी से स्टेट फॉवर लाइन टू लाइन क्वेशन आए चलो नेक्स्ट इस एमेंसलिजम यह भी हमने क्लास में सॉल्व किया थे पूरा का पूरा चार्ट है इसका राइट अमेंसलिजम यह सारी चीज़े हम लोगों ने डिसकस किती तो एमेंसलिजम में क्या होता है एक और दूसरे का नुकसान यह देखो प्लस और जीरो लिखा हुआ है इसका मतलब यह कि एक का फाइदा हो रहा है दूसरे को कोई अफेक्ट नहीं हो रहा है और और इट कुड बी दोनों स्पिशी का तो एमेंसलिजम में एक्जाक्ली क्या होता है कि एक का लॉस होता है और दूसरे का कुछ भी ना फाइदा ना नुकसान तो ऑप्शन नमबर बीज़ दब करेक्ट आंसर ना जो जो लोग वीडियो देख रहे हैं अमेंसलिजम का एक्जांपल आप लोग कमिंट बॉक्स के अधर लिख सकते हैं मुझे वेट रहेगा नेक्स्वेशन फॉलिंग स्टेजिस ऑफ मियासिस इंवास दिविजन ऑफ दे सेंट्रों मियर सेंट्रों मियर को डिवाइड एक ही जगह पर करेंगे देखों मेटाफेस वगेरा में क्या होगा कि एक्वेटोरिल प्लेन पे आ ज करना है इसके नंबर बढ़ाने इसकी कॉपी बढ़ानी है तो मुझे कौन सी प्रॉसेस का यूज करना पड़ेगा सेफ्टी टेस्टिंग बायो पायरेसी जीन थेरपी मॉलिक्लर डियाग्नोसिस तो खुद ही टेखनीक है वेरी गुड जीन थेरपी बहुत बढ़िया मॉल की बात करें तो इस गोईंग टो भी जीन थेरपी राइट चली नेक्स क्वेशन अमाउंट ऑफ नूट्रियंट्रियंट्स सच आज कार्बर नाइट्रोजन फॉस्फरस क्याशियम प्रेजेंट इन दस सॉइल इस एनि सोरी एट एनी गिवन टाइम इस रफरद तो आस अमाउंट ऑफ नूट्रियंट्स इंक्रीज करना है यहां पर यह क्या बोर रहें स्टैंडिंग क्रॉप क्लाइमेक्स क्लाइमेक्स कमुडिटी स्टैंडिंग स्टेट बताएट यह भी सार्ए क्वेशन अमने आज सब्सक्राइब चलो बताओ 129 का असर येस अमाउंट अफ नूट्रिशन बढ़ान है कार्बन नाइटरिजन फॉस्फरस काल्शियम राइट किसी भी गिवन टाइम पे तो उसको क्या बोलें हम स्टैंडिंग स्टेट येस चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आजाते हैं हमेशा जो लोग आगे के एक्जाम्स के लिए प्रिपैर कर रहे हैं यह अभी से हाबिट डालो 2022 वाले कि यह जो वेरी गुड मोईस बिल्कुल सही स्टैंडिंग स्टैट ही सही आंसर है तो अभी से हाबिट डालो कि नॉट करेक्ट करेक्ट वगेरा को मार्क करके रखना शुरू कर दो कई वार हम ओवर एक्साइटमेंट में या एंजाइटी के चक्कर में गलत आंसर फिल कर देते हैं चलो नॉट करेक्ट देख लेते हैं पिरामिट ऑफ नंबर इस ग्लास लेंड इको सिस्टम इस अप्राइट प्रामिट ऑफ बायो मास इस जैनरली इंवर्टेट यह सारे लाइन से लिखे इंवर्टेट टाइप का बनेगा सो ऑप्षिन नंबर सी इस और थ्री इस रॉंग स्टेटमेंट डाट इस वर इस अपर है सेवन सेल एट नुकलेट यह हो गया अब देखो इस टाइब के व्योंट में कई बार ऐसा वह जाता है कि हम यह देख रहे हैं यहां पर हमें पता है कि सेवन सेल और 8 nucleus है लेकिन हमें क्योंकि 7 और 8 इस सीटीकूइंस में याद है हमारा ध्यान पहले इन दो options पे याद है पहले स्पेसिफिक इस ओप्शन पे सब्क्राइब है ना कि 7-cell पर हमने यहां ध्यानि ने गया कि यहां पर याद है उन्होंने इस चीज़ को exchange कर दिया राइट तो हम हो गए confused isn't it तो यह वाली छोटी-छोटी गलतियां नहीं करनी नेक्स्ट क्रोमोजोम कितना इसी क्वेशन बीचों-बीच प्रेजन्ट है तो क्या बोलेंगे इसको बीचों-बीच प्रेजन्ट है तू आपको याद हो हेट्रण्ट में आपको याद हो हेट्रो सपॉर्स में अगर आपको याद हो बोलते हैं कितना को से कितना सिम्पल है अगर थोड़े भी कॉंसें से तुम एक्जाम देख के आगे तो तुम्हारा किटना सब रहे हैं अगर थोड़ा सा प्रेजंस ऑफ मायंड यूज कर लिया तो ही तुम्हारा काम बन जाएगा चलू नेक्स्ट क्वेशन प्यादता है फि तो अब देखो यहां पर किस किस चीज को सबसे इजली सोच सकते हो मुझे रखता है मैंने बात क्लास में में इस वाइरस फ्री और माइक्रो फ्री कंटेंट वाइए इतनी स्पीड में मल्टिप्लिकेशन होता है कि किसी भी डूसरी स्पीशी का इन्वेजन की जगे ही नहीं बचती है तो सी और फॉर का कॉंबिनेशन अज इस अब देखलो सी और फॉर का है मुझे सिर्फ एक option में सी और फॉर दिख रहा है क्यों करते हैं अबकिंटेंटेशन अफ जीन मॉलीकिलर डियाग्नोसिस जीन अब्लिकेशन प्योरिफिकेशन फॉरिफिकेशन ऑफ आइस व्यूरेट टोटीन नाट अप्लिकेबल मुझे मूझे म्यूटेशन धूण नहीं घर सकतें इंप्लिफाइए करके देख सकतें से सिंपल अगर तुम इसका बहुत बेसिक रोज मारा के लाइफ में एक्जामपल हो तो मैंगनिफाइंग लास है ना हम मैंगनिफाइब करके उसको देखते हैं कि उसमें क्या के छोटी-छोटी चीज़ों की खराबी है कि कोई छोटा पार्ट मिसेंगे तो यह काम करता है ने ओप्शन सी आर ने पॉलिमरेस पाइंट्स तू रोफ एक्टर टू टर्मिनेट प्रॉसस ऑफ ट्रांस्क्रिप्शन बैक्टिया रोफ एक्टर आर फॉर रेस्ट याद कर लो तो यह तो करेक्ट हो गया है ना यह सीदा सीदा यहीं चीज़ करेक्ट हो गई और बागी से मिल गया ऑप्शन नम्बर सी राइट एवर्यवन किसका मोई इस किसका पोल रहे हो कोई बात नहीं देखो सारे जो वीडियो से वह अल्रेडी अवेलेबल है प्लेयलिस्ट में है ना यू केन चेक आउट अप 2022 के अगर प्रिप्रेशन कर रहे हो तो वहां सारी चीज़े प्रॉपर्ली एक्स्प्लेंड की गई है ठीक है चले नेक्स प्राइज आते हैं नावादेश इस पॉसिबल टु डिटेक्ट दी म्यूटेटेड जीन कॉजिंग कांसर बाइ अलावइं रेडियो आक्टिव प्रोब तो हाइब्रडाइज दा कॉम्प्लेमेंटरी डीने ने क्लोन ऑफ सेल फॉलॉड बाइटेक्शन उजिंग ऑप ऑटो रेडियो ग्राफ है ना अब इसमें क्या पता करना है यह कैसे पॉसिबल है वह यह पूछ रहे है तो आपके क्या क्या ओप्शन से वह देख लो मुटेटेड जीन दस नाट अपिर और फोटोग्राफिक फिल्म एस प्रोब हास कॉम्प्लिमेंटरी कॉम्प्लिमेंटरी है तो कैसे बनेगा य क्या कर रहे थे हम इसको अलग करेंगे यह किसी के साथ धी कॉम्प्लिमेंटरी जीन नहीं बना रहा है इसलिए यह हो सकता है कि कैंसर कॉस कर रहा हो बात समझ में आ गई बहुत ही जादा एजी क्वेशन नेक्स्ट वट इस रोल अफ आरे ने पॉलिमरेस थ्री इन दे प्रॉसेस अफ रांस्क्रिप्शन दे यू क्यारियोर याद करो तीनों लिखे थे आरे ने वन आरे ने पॉलिमरेस वन हां यह सारे के सारे नोट्स में वही बता रहे हूं नोट्स के फॉर्म में तुम यूट्यूब पर देख लो सबकुछ अवेलेबल है प्लेलिस्ट बना हुआ है पूरा सारे तुम्हें शॉर्ट में सारी चीज़ें मिल जाएंगी और आप के उपर आप हम लोग को टेलिग्राम पर जॉइन कर सकते हो वी विल ट्राइयर बेस्ट टू प्रोवाइड यू नोट्स ओके चले कंटिन्यू करते हैं क्या पूछा है रोल आफ आरे ने पॉलिमरेस थ्री बहुत ही सिंपल क्वेशन पूछा हुआ है ऐसा रेने यह सब याद करो य यह तो कैसे हो गया टू और वन का हो गया तो बचा क्या टी आरे ने तो ऑप्शन नमबर थ्री इस दख करेक्ट आंसर मैंने बताया था थ्री और टी को ऐसे याद कर दो कि राइट चलिए इसको क्या बोलेंगे सोचते जाओ हमें करेक्ट सीक्वेश सॉरी करेक्ट पेर को ढूंबना है कि करें लेंज शेप्ट ओपनिंग इंदा बार के स्पॉंजी पैरंकाइमा लाज कलरलेस एम्टी सेल्स इन्दी एपिटर्मिस ऑफ ग्रास लीविस सब्सिडरी सेल्स सारे लोग जो जो देख रहे हो कमेंट लोक्स ने तरहा Africans करो कि हम sortaature लेसकुर अ सबनार करो बाइ लाज थिक वॉर्ट कॉल कंजक्टिव टिशू और ऑप्शन नमबर फॉर सेल ओफ मेडिलरी रेज्ट फॉर्म से पार्ट ऑफ कैम्बियल रिंग और इंटर फैसिकिलर कैम्बियम अफकॉर्स इस दा करेक्ट पेर याद करो कुछ इस तरीके का डाइग्राम था इस तरी इसमें यह पूछ रहे है कि इसमें क्वेशन नहीं आया इग्जाक्ली है क्या रिप्रेजेंट कर रहा है यह क्वेशन था ऑप्शन सांव बेस ऑफ जोमेट्रिक लोगैरिद्म बेस ऑफ नंबर लोगैरिद्म फटा-फटा-फटांस करते जाओ बेस ऑफ एक्सपोनेंशल लोगैरिद्म बेस ऑफ नाच्छल लोगैरिद्म इसमें सिंपल सी बात है एक्सपोनेंशल ग्रोथ कव में हम यह की बारे में गर बात करते हैं तो बेसिकली रिप्रेजेंट्स नाच्ट लॉग इसंट इट नाच्टिरल लॉग बोलते हैं एको टरेक्ट एवरिवन चलो next question solve 141 which are the following statement is incorrect your options are oxidative reduction reaction produces proton gradient in the respiration option B during aerobic respiration roll of oxygen is limited to the terminal stage option three in electron transport chain one molecule of any de-plus फ्लेस एच प्लस घिवज राइस तू टू एटीप मॉलेक्यूल एड वन एफटी टू गिवराइस तू थी एटीप मॉलेक्यूल और आप्शिन नमबर फोर वेरी गुड मोईस ऑप्शन फॉर एटी पी सिंथेसाइज थू कॉंप्लेक्स फाइब इसमें सी क्या आंसर हो का वन फॉर्टी वन का मोईस कें यू आंसर इस क्वेस्ट्ट बहुत सिंपल क्वेस्ट्ट पूछा हुआ उन्होंने इनकरेक्ट पूछ रहे एक एने डी कितने टोटल एक बनाएगा यह भी मैंने ख्लास में लिख वाए था इंलेक्टरॉन ट्रांसपोर्ट अध्र से इस इनकरेक्ट एलेक्रान ट्रांसपोर्ट चैन में इस से तो बहुत ही जादा और अफ 50 गोते हैं यहां पर 3ATP यहां पर 3ATP बनेंगे NADPH से और FAD से 2ATPs बना सकते हैं चलो next question which of the following statement is incorrect which of the following statement is incorrect चलिए next का answer फॉस्ट ऑप्शन साइक्लिक फॉस्फो फोटो फॉस्फोराइलेशन इन्वाल्स बोथ PS1 और PS2 यही पर पहला answer मिल गया cyclic phosphorylation में सिर्फ और सिर्फ PS1 available होता है या involved होता है तो cyclic phosphorylation is associated photo phosphorylation is associated with PS1 mechanism तो यही पहला वाला ही incorrect हो गया बाकी पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लो बोथ ATP and NADPH plus has are synthesized during non-cyclic photo phosphorylation yes stroma lamella has PS1 only and lack NADP reductis granal lamella have both PS1 PS2 तो तो तुमको यही answer मिल गया कि जो cyclic photo phosphorylation उसमें PS1 involved होता है granal lamella के अंदर PS1 और PS2 दोनों के दोनों involved रहते हैं done everyone yes बहुत easy paper बहुत chill paper आया था literally बहुत ही chill paper आया कि तुमको बीच में कहीं पर भी ऐसा नहीं लगएगा कि consistency टूटी है कि एकदम से नॉर्मल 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 क्वेशन आते हुए एकदम से स्पाइक हो गया कि एकदम से बहुत डिफिकल्ट क्वेशन आ गया है ना हमारा सारा अगया कांफिदेंस कराब हम आगे क्वेशन वैसे गलत कराते हैं ना बहुत सिंपल सूधिनिंग पेपर था विलकुल एक कंसिस्टेंसी से चलता रहे है ठीक है चलता नेक्स्ट्ट्ट्रेस्ट्ट्र फॉलिंग स्टेट्मेंट इस करेक्ट यौर ऑप्शन साथ ऑप्शन नुबर वन सब्सक्राइब इस स्पेशलाइज सेल को शीट सेल्स उसके बाद फ्यूजन ऑफ टू सेल्स इस कॉल्ड एस केरियो गैमी अगर तुम याद करो का मतलब क्या होगा न्यूक्लियस है ना तो सिफ सेल की क्यों बात करेंगे हम करेंगे ना फिर लिविंग प्लांट्स पे हर्भी वर करेंगे कि देखो कितना क्लियर कट एलिमिनेशन का प्रॉसस दे दिया उन्हें कितना क्लियर कट कि अगर आपको याद नहीं भी है तो थोड़ा-थोड़ा कुछ वन प्लस टू करके कैसे ना कैसे मैथ लगा के यहां पर सॉल्फ जरूर कर लोगे नेक्स्ट क्वेशन डेने फिंगर प्रिंटिंग इन इन वॉल्स इडेंटिफाइंग डिफरेंस इन सम स्पेसिफिक रीजन ऑफ डिने सीक्वेंसिंग कॉल्ट आज याद करो हमने दो डीने स से रिलेटेटिक्टम सौल्व किये थे हैंना इसके बारे में डीटेल में डिसक्शन किया था कि वें ट्र क्याइन क्या होता है और यह क्या होता है यहां पर कुछ था एट से लेके एट से लेके 60 सिक्स्टी बेस पेर्स तक का कंटीनियेशन हो सकता है मुझे याद रहा है इसको एक बाद चेक करना मुझे एक्जैक्ली नंबर याद नीए रहा है बट एट से लेके आगे तक का जो रहेगा उसको हम क्या बोलते हैं होना चाहिए बहुत जादा इतना लंबा तो नहीं होगा इसको चेक कर लेना कि आट से लेके चलो मैं सेफ साइड लिख दे रही हूं बारा तेरा तक पंद्रा लिख देते चलो पंद्रा वेस्पेर हैं इसका रिपिटेशन होगा इसको हम क्या बोलेंगे रिपिटेटिव डि प्रोटीन अन्साचुलीट इस न्यूपल याद करते रहें यह बेसिक बेसिक चीज़ें भूलने वाली नहीं है तो यहां पर फॉस्फोर डायेस्टर बाउन्द किसिंगे होता है बताओ फॉस्फोर डायेस्टर बान्ट किसके बीच में होगा विर न Melanie cast मौलूद अनुचकोन लिठेटत के वी उसी से तो हम डीएनेड बनाते हैं हां किन्स कि से में डीएने शुटर अटु मिल जूब कि सबसें कहाँ पर है यह रहा बाकी कहीं पर भी सीर थो कहीं पर भी नहीं है है ना फॉस्फोटाइस्टरबॉंट सिंपल न्यूक्लिक असे इतना इजी क्वेशन अगें कुछ एक चीज भी याद हो कुछ एक चीज भी तुम्हें स्पेसिफिक लिए तो तुम आराम से पूरा का पूरा मैच्ट कॉलम सॉल्व कर पाओगे सेम इस विद पूरा पर आपको एक चीज के बारे में भी काफी अच्छी चीज़ें मतब काफी अच्छे से पता है आप शौर हो तो बहुत आराम से एलिमिनेशन मेथर्ड से आंसर तक पहुँच सकते हो तो इसमें ऑप्शन नमबर टू इस दा करेक्ट आंसर ठीक है चलो मुई इस इस साल एक्जाम दिया था तुमने यह नेक्स्ट यह के लिए प्रिपेर कर रहे हो एक और माच्ट नाइट्रो कोकस राइजोबियम थियो अब बताओ इसका आंसर 146 का देखो नाइट्रो बैक्टर को तुम अगर थोड़ा बहुत तुम्हें याद आ रहा हूं तो कन्वर्जन ओफ नाइट्राइट इन्टू नाइट्रेट सबसे इस चॉइस है यह है ना उसके बाद नाइट्रो कोकस नाइट्रो बैक्टर तो यह काम करता है नाइट्रो कोकस क्या काम करता है नाइट्रो कोकस क्या काम करेगा कि कंवर्जन ओफ अमोनिया इंटू नाइट्रेट है ना तो नाइट्रो कोकस और नाइट्रो बैक्टर साथ में काम करें कि आप धूण लो जड़ा कि एका टू एका टू और डी का थ्री है ना तो आप्शन नंबर टू इस दा करेक्ट आंसर येस कितना इजी नेक्स्ट क्वेश्टिन मेंबर ओफ विच फॉलिंग पेर और फैमिली पोलन ग्रेंज रीटें देर वाइबिलिटी फॉर मंथ आफ्टर रिलीज इनको सेव करके रख सकते हैं सोचने की वात नहीं लेग्यूमिनिस प्लांट्स जो होते हैं है लेग्यूमिनिस प्लांट्स के सीड को हम बहुत लंबे स 221-2 ए पीस्टी 1 रेस्टिक्शन एंजाने उफ दिन दुटीन फ्लांट्स एंपी यह एंपी किलिन एंप सिल पढ़एं इस इंसर्टिवेशन करके चीज और नो इनक्टिवेशन करके इक चीज और नो इन इनक्तिवेशन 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 उसके अंदर हम क्या क्या चीज़े करते हैं अभी यह पढ़ लिते स्टेटमेंट इट विल बी एबल टू प्रोडूस अ नॉवल प्रोटीन विद डियुल अबली टी इत विल नॉट पी अबल तो कन फॉर यहां पर हम इंसर्शन इनक्टिवेशन करें तो क्या होगा इट विल नॉट बी एबल टू डू एनीफिंग एल्स नाओ यह क्या करेगा उसको टर्न आफ कर देगा राइट राइट डिएवर्वन कर देगा विदो ऑफ ब्र इंसर्शन इनक्टिवेशन तो यह क्या करेगा इट विल नॉट बी एबल टू डू रेजिस्ट बसिकली है चलो जैसे सब्सक्राइब करने के लिए इस बार उन्हें सारे की साथ में दे दिये हैं हमने यह सारी चीज़ें सॉल्ट की थी सिंपल सी चीज़े याद रख लो उसके बारे में सिंपल है कि इनको मैच करना है आपस में है ना देखते जाओ कि कैसे कैसे मैच होता जाएगा अब देखो यह है जहां पर यह अलग-अलग हैं यह फैबेसी आई फैमिली इस एक थ्री एक थ्री यहां टूपर मिल गया तुमको डिरेक्ली बाकी भी मैच कर लो भी का फॉर एक् है तो तुम्हें कर एक वब द्यादा गई तो बाकी सरे अपने अप सॉल्ट है ना सिर्फ एक ही तुम देखो के सब कुछ लिखाए फैक्तिया इकलोता है जिसके अंदर जाइगो मॉर्फिक है बाकी सारे यह एक्टिनोमॉर्फिक एक्टिनोमॉर्फिक ठीक है सबसे पहला है which is basically solar AC family है ना तो यह दो अगर तुम्हारे कंफर में तो तुम आप्शन नमबर टू को डिरेक्टली टिक करके आ सकते हूं ठीक है चलो संस्क्राइब करों बीटिकेशन है यह डी टू होना चाहिए ला जी टू फेस के अंदर हम क्या करते हैं जी टू फेस के अंदर होती है डीने रेप्लिकेशन और जी टू फेस के अंदर होगा डीने रेप्लिकेशन और जी टू फेस के अंदर होगा प्रोटीन सिंथेसिस और जी नॉट फेस का है इनक्टिव फेस है अब इसको तुम सॉल्व कर लो एस फेस कैसा है फोर तो का फोर देख लेते हैं कहां कहां पर हैं यह दोनों उसके बाद आ जाते हैं जी टूफेस पे जी टूफेस पे होता है प्रोटीन सिंथेस तो बी का वन यह रहा बी का वन आप्शन नंबर फॉर इस दा करेक्ट आंसर आगे बात समझ में बहुत इस और बहुत अच्छा पेपर यह था हो सकता है नेक्स चीर भी इसी चीज़ को फॉलो किया जाए तो में आज से ही स्पीड के ओपर थोड़ा सा फोकस करें अफ्कॉस विद्धी आक्यूरेसी पढ़ते पढ़ते आएगी लेकिन स्पीड आपको थोड़ी पहले से ही मेंटेन करते रहना पड़ेगी यह द यादे तो आपकी आक्यूरेसी तो है ही अच्छी आपकी अपने आप स्पीड भी बढ़ती जाएगी राइट चले तो दिस वह आल अबावाट टोड़ी स्क्लास काई अगली कास में मिलते हैं राइट चले तो विद दिस विद दिस सेक्शन हीर सी यू नेक्स ताइम बाइ